विद्यार्थियों गुड मॉर्निंग। आज विद्यार्थियों हम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। क्रांति। हरियाणा, ठीक है, ये करेंगे विद्यार्थियों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। सबसे पहली बात यह होती है भी समझो कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हरियाणा में, क्लास में बहुत बार पूछता हूं विद्यार्थियों से कि भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कब हुई। कई बच्चे ये जवाब नहीं दे पाते कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति अठारह सौ सत्तावन में हुई। इसलिए विद्यार्थियों जो कंसेप्ट है ना, जो बेसिक जो बातें हैं, सबसे पहले उसको क्लियर करो। अगर डेट दे दी, सन दे दिया, तो वो चीज उसी दिन, उसी साल, उसी समय घटित हुई, ठीक है। जैसे ये पूछा भी प्लासी का युद्ध कहाँ हुआ, प्लासी की लड़ाई, तो ये नहीं बताएंगे भी प्लासी की लड़ाई प्लासी में इस में हुई, ये नहीं बता पाते कई बार बच्चे कि भी इलाहाबाद की संधि कहां पे हुई, की संधि कहां पे हुई। इस प्रकार के जो बेसिक जो बात है, अगर वे भी तुम जवाब नहीं दे पाते तो बच्चों बीए सेकंड में होने का कोई फायदा नहीं है। ये छोटी-छोटी बातें हैं, जो कंसेप्ट है, जो मुश्किलें हैं, जो बेसिक जो बात है उसको क्लियर करती है, ठीक है ना। इसलिए ध्यान रखो कि भाई जो डेट है अगर उसका जिक्र है तो उसका मतलब फिर ये है कि भाई उसी डेट को हुई, सब स्थान का नाम दे दिया, शहर का नाम दे दिया, तो उसका मतलब ये भी उसी शहर में, उसी स्थान पे, उसी जगह पे हुई जिसका नाम है, ठीक है। अब है क्रांति, अठारह सौ सत्तावन तो हो गई ना, इसका मतलब क्रांति अठारह सौ सत्तावन में हुई। क्रांति, अब जो क्रांति है, क्रांति से तात्पर्य कोई बंदूक चलाना, गोली मारना, हत्या करना ये नहीं है, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है। क्रांति का मतलब है बदलाव, क्रांति का मतलब है परिवर्तन, ये है क्रांति का मतलब। क्रांति का मतलब किसी को मारना नहीं है, ठीक है। जैसे हरित क्रांति, सफेद क्रांति, नीली क्रांति, पीली क्रांति, इसी प्रकार। हरित क्रांति का मतलब उत्पादन में बढ़ोतरी है ना, सिंपल सी बात है। जो हम पहले विदेशों से अनाज खाद्यान्न मंगाते थे, आज हम आत्मनिर्भर हो गए और उसके साथ साथ दूसरे देशों को भी भेजते हैं। इससे तात्पर्य है क्रांति का मतलब। तो परिवर्तन हुआ ना कि मान लीजिए उस समय में एक खेत में पंद्रह मन से लेकर के बीस मन तक गेहूँ होता था, मन is equal to forty K G, ठीक है ना। और आज वही पचास से साठ मन होता है, तो इसका मतलब परिवर्तन होगा ना, ये बहुत ज्यादा परिवर्तन हुआ, ठीक है। तो ये है सफेद क्रांति का मतलब। जो दूध है, दूध ने तो कोई मार धाड़ नहीं की, उसने तो किसी को गोली नहीं मारी। हाँ, ये अलग बात है कि भी आजकल जो दूध चल रहा है मार्केट में, सपरेटा या भाई यूरिया इस प्रकार मिला करके वो लोगों को जरूर मार रहा है। लेकिन दूध का मतलब यह है कि भी जो पहले उपलब्धता थी आजादी के टाइम में और आज में, उसमें बहुत ज्यादा अंतर हो गया, वो बढ़ोतरी बहुत ज्यादा हो गई। इसका मतलब क्रांति का मतलब यह है कि भाई बदलाव हुए, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, इसमें भी कोई दो राय नहीं कि बहुत सारे अंग्रेज मारे गए, छह हजार के आसपास महिलाएँ, बच्चे, सैनिक सब कुछ मिला के, और लाखों की संख्या में भारतीय मारे गए, ये बात भी ठीक है। लेकिन जो क्रांति, उसका मतलब यह है कि भी ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन खत्म हो गया।
ब्रिटेन की संसद या ब्रिटेन की रानी का शासन शुरू हो गया। गवर्नर जनरल का पद हटा करके वायसराय बना दिया गया, ठीक है ना। एक काउंसिल ऑफ इंडिया या इंडियन काउंसिल ये बनाई गई। सारे भेदभाव दूर कर दिए गए। एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन की जो घोषणा थी ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया के द्वारा कि धर्म, जाति, लिंग, भेद, रंग, रूप, हर तरह से वो, ठीक है। तो ये क्रांति है, ये जो परिवर्तन हुआ, क्रांति का सही मायने मतलब ये है, ठीक है। तो आप भी हमारी वो भी बात है, लेकिन ये जो क्रांति उसका मतलब ये कि परिवर्तन होगा बहुत ज्यादा। नहीं तो इसके माध्यम से बताया कि भाई हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, नीली क्रांति, पीली क्रांति, उसमें कहीं पे तलवारें या बंदूकें या तोप, तोप कहीं पे नहीं चलती, ठीक है। तो जिक्र है हरियाणा का। इसलिए विद्यार्थियों सबसे पहले जो बेसिक जो बात है ना उसको समझो कि भाई अठारह सौ सत्तावन क्रांति, ये अठारह सौ सत्तावन क्रांति का मतलब ये हमारे लिए कि भाई उस समय लड़ाई हुई थी, उस समय बहुत सारे आदमी मारे गए थे, हम ऐसा मानते हैं। लेकिन उसके साथ साथ ये क्या क्या परिवर्तन हुए हम पढ़ते तो है, लेकिन उसके बारे में जानकारी नहीं है कि भाई क्रांति का मतलब ये है सही रूप से, ठीक है। अब अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई कि ये माना जाता है, ये कहा जाता है कि भाई बैरकपुर से शुरू हुई। Mangal Pandey was the first person who revolted against the British rule. और उस समय में तीन आर्मी थी, एक तो बंगाल आर्मी, ठीक है, मद्रास आर्मी और बंबई आर्मी, ठीक है। अब इसका नाम मुंबई है, बॉम्बे पहले था या बंबई, अब मुंबई है। तीन आर्मी थी। इन सबसे बड़ी जो आर्मी थी बंगाल आर्मी थी, क्योंकि अंग्रेजों ने जो अपना हेडक्वार्टर बनाया, एक तरह से शासन शुरू किया, वो बंगाल से किया है कि सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी लड़ाई, सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध और सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि, और उसके द्वारा दीवानी अधिकार कंपनी को मिले, तो जड़े यहां से है। तो सबसे बड़ी आर्मी ये थी। और इसमें अवध के जो प-, उत्तर प्रदेश आधुनिक, इसके बहुत ज्यादा आदमी थे, इसके आदमी ज्यादा थे। और भारतीय सामाजिक व्यवस्था के अनुसार इसमें ब्राह्मण भी थे, ठीक बच्चों, और क्षत्रिय भी यहां पर थे, ब्राह्मण क्षत्रिय थे इसमें। जो भारतीय जाति व्यवस्था उसके अनुसार उच्च जातियां कही जाने वाली जातियां इसमें थी। तो 1856 में ब्राउन बेस, बेस जो राइफल थी, बंदूक थी, इसको बंद कर दिया, ठीक है, और इसकी जगह इनफील्ड जो राइफल है उसको लिया है। और इसमें जो कारतूस लगे, कारतूस, इसके बारे में ये था कि वे गाय और सुअर की चर्बी का इसके ऊपर एक लेयर है, एक खोल है, जो बंदूक में डाउनलोड करते वक्त उस प्रकार मुंह से खोलना पड़ता है, काटना पड़ता है। अब जो गाय है उसको हिंदू पवित्र मानते हैं और मुस्लिम है इस सुअर को अपवित्र मानते बहुत ज्यादा। जितना हम गाय को पवित्र मानते उससे ज्यादा मुसलमान सुअर को अपवित्र मानते हैं। अब इसके अनुसार ये था भी दोनों जो धर्म है, हिंदू और मुस्लिम, ये दोनों धर्म भ्रष्ट हो गए। इसका मतलब ये था, जैसे बताया कि भी ब्राह्मण और क्षत्रिय दोनों उच्च जातियां थी, ये सैनिक इसमें थे बंगाल आर्मी में, इसलिए 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे ने विद्रोह किया और 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को इसको फांसी दे दी गई थी। ठीक है विद्यार्थियों, सेम है नाम हरियाणा जब चले तो ये कॉमन बातें तो सब में सेम, चाहे हरियाणा का इतिहास हो चाहे भारत का इतिहास हो, ठीक है, क्योंकि हरियाणा भारत का एक हिस्सा है, एक राज्य है। अब उस समय में भी दिल्ली के नजदीक था और आज भी दिल्ली के नजदीक है। और अंग्रेजों ने दिल्ली के ऊपर अधिकार 1803 में किया था।
और दिल्ली के साथ फिर हरियाणा भी उसके अंतर्गत था। ठीक है, दौलतराव सिंधिया संधि हुई थी मराठे और अंग्रेजों की, सर अजन अजन गांव की संधि, जिसके तहत ये उनका दौलतराव सिंधिया का आधिपत्य दिल्ली के ऊपर खत्म हो गया था और अंग्रेजों का शुरू हो गया था। ठीक है, तो अब इसके बाद ये घटना घटी घटती है कि Ambala यहां पे कैंट है, ठीक है, कैंट मिलिट्री, मिलिट्री स्टेशन यहां पे Ambala में, हरियाणा, अब एक जिला नॉर्थ हरि-, नॉर्थ हरियाणा में आता है। तो इन्होंने सलाह मिलाई अंबाले जो थे सैनिक कैंट कि साठवीं और पचासवीं, सॉरी और पांचवीं देसी जो पलटन थी उसने एक योजना बनाई कि भी हम संडे को विद्रोह करेंगे, जिस समय अंग्रेज हैं वो चर्च में जा रहे होंगे और इस प्रकार उनको दबा दिया जाएगा, मार दिया जाएगा, उनको यहां से भगा दिया जाएगा। इनने योजना बनाई सातवीं और पांचवी जो देसी पलटन थी उन्होंने। ठीक है, ये बात है 10 मई अठारह सौ सत्तावन की, जबकि 10 मई अठारह सौ सत्तावन को ही मेरठ में विद्रोह हुआ था। ध्यान रखिए बात, मेरठ का विद्रोह भी 10 मई को है। ठीक है, तो ये एक सलाह इनकी बनी सैनिकों के आपस में, क्योंकि यहां पे ट्रेनिंग करने के लिए Ambala में दूसरे भी सैनिक आए हुए थे और जगह से भी, इसलिए मेरठ है, कानपुर है, दूसरे जो स्टेशन थे मिलिट्री के, वहां पे संदेश पहुंचा दिया गया। लेकिन एक श्याम सिंह नाम के आदमी थे, इस बारे में अंग्रेजों को इन्फॉर्म कर दिया उन्होंने, इंफॉर्मेशन दे दी अंग्रेजों को श्याम सिंह ने कि भाई जो भारतीय सैनिक है इस इस प्रकार की प्लान बना रहे, योजना बना रहे हैं कि अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह करेंगे। ये बात हुई, ठीक है। और अंग्रेज अब अलर्ट हो गए, चौकन्ने हो गए। तो 10 मई अठारह सौ सत्तावन को सुबह यहां पे विद्रोह होता है Ambala में, और इन्होंने 50 जो ऑफिसर थे, 50 ऑफिसर, उनको कैद कर दिया अंग्रेजों को, ठीक है, कैद कर दिया। ये बात सुबह की है Ambala के विद्रोह की। ये बात मेरठ की 5 से 6 पीएम ये उस समय की है कि भी 9 घंटे पहले हरियाणा में विद्रोह मेरठ से पहले हुआ था। मेरठ से पहले विद्रोह हुआ था हरियाणा में Ambala जगह पे, ठीक है। तो यहां पे विद्रोह हुआ, तो अब इनको कैद कर लिया 50 ऑफिसरों को, और उसके बाद इन्होंने दूसरे जो थे अधिकारी उनके ऊपर भी अपना अधिकार या कब्जा करना चाहा। लेकिन अंग्रेजी जो सैनिक थे इनको अफसरों कैद कर रखा था, हाँ, तो अंग्रेजों ने इनको वार्निंग दी, इन सैनिकों को, अंबाले वालों को, कि भाई ऐसे ऐसे बात है, अगर तुमने इनको नहीं छोड़ा तो तुम्हारे साथ सख्त कार्रवाई की जाएगी और उसमें तुम्हारी जान भी जा सकती है। अगर तुमने इनको मारा तो उसके लिए तुम्हारे को बहुत भुगतना पड़ेगा, उसके बुरे इल्जाम भुगतने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये हुआ। अब इसके बाद ये आदमी जो सैनिक थे यहां पे जिन्होंने विद्रोह किया था, ये चारों तरफ से घेर लिए गए। इसमें जो 50 ऑफिसर थे ये भी थे, 50 अफसर ये भी थे इसमें। तो अंग्रेज ऑफिसरों ने कहा कि भी तुमने इनको मारा तो तुम्हारे को मारा जाएगा, ठीक है, और इसका खामियाजा भुगतने के लिए तैयार रहो फिर आके। इस पर बात कही। और साथ के साथ इन्होंने ये भी कहा कि भाई तुम हथियार डाल दो और तुम वापस नौकरी पे आ जाओ, लौट आओ, तुम्हारे को माफ कर दिया जाएगा, माफी दे दी जाएगी।
तो भारतीय सैनिक थे जो Ambala में, उन्होंने समझौता कर लिया, समझौता ये कर लिया, जिसके तहत पचास अफसर थे उनको छोड़ दिया गया और सैनिकों को ये कहा, आश्वासन दिया गया था भी तुम्हारे साथ बदसलूकी या तुम्हारे को किसी प्रकार से दंडित नहीं किया जाएगा, और उनको छोड़ दिया, तुम्हारे को माफी दे दी, माफी दे दी जाएगी और तुम काम पे वापस आ जाओ। तो ये बात हुई, तो समझौता हो गया, समझौते के तहत इन अफसरों को छोड़ दिया। तो शाम को 10 बजे, 5 से 6 बजे के बीच फिर मेरठ में विद्रोह होता है, ये ध्यान रखो, ठीक है। मेरठ में विद्रोह फिर होता है। अब इसके बाद जो हरियाणा की बात है, तो हरियाणा में सबसे पहले जो इसके बाद हुआ वो विद्रोह बच्चों Gurugram में, उस समय में गुड़गांव बोलते थे, ठीक है, गुड़गांव। यहां पे डीसी थे विलियम फोर्ड, विलियम फोर्ड, तेरह मई अठारह सौ सत्तावन। अब यहां पे विद्रोह हो गया और विलियम फोर्ड ने कानूनी कार्रवाई की, सैनिक कार्रवाई की, और लेकिन यहां के जो आदमी थे वो सब अपने जो देसी हथियार थे, तलवारें थी, बल्लम थी, फरसे थे, लाठियां थी, डंडे थे, दराती थी, कुछ भी कुल्हाड़ी थी, उनको लेके बाहर निकले आए और सैनिकों से भिड़ गए ब्रिटिश सरकार के। और इस प्रकार विलियम फोर्ड को यहां से गुड़गांव छोड़ के भागना पड़ा। यह आदमी भाग गया और भाग गया तो उसके बाद फिर ये आदमी Nuh झिरका, इसमें फिरोजपुर, इस इस साइड में भागा और भाग करके और फिर ये वापस जो है दिल्ली वो थी सैनिक छावनी, वहां पे चला गया। ये हुआ था, ठीक है। तो विद्यार्थियों सबसे पहले कहां विद्रोह हुआ? मेरठ से पहले Ambala में, ठीक है, और फिर उसके बाद Gurugram में। अब Gurugram के साथ जो लगता है Mewat, सरदार सरफुद्दीन, ठीक है, सोहना तावड़ू, फिरोज शाह शाह मेवाती। अब यहाँ पे जबरदस्त लड़ाई हुई। सबसे प्रसिद्ध लड़ाई Nuh में, फिर पिन गाँव में, यहाँ पे लड़ाई बहुत जबरदस्त हुई। अंत में यही होता है कि भाई भारतीय हार गए। अब भारतीय हार गए तो भारतीय हार के पीछे कारण भी थे कि इनके पास अच्छे हथियार नहीं थे और इनके पास अच्छे सैनिक की ट्रेनिंग नहीं थी। एक तो हथियार नहीं थे, एक सैनिक ट्रेनिंग नहीं थी, एक नेतृत्व नहीं था। ये प्रमुख कारण रहे। धन के अभाव के साथ साथ, धन का अभाव के साथ साथ ये प्रमुख कारण रहे। अब W F Eden, W F Eden ये विद्यार्थियों जयपुर में पॉलिटिकल एजेंट है कंपनी का। किसका? कंपनी का। और यहाँ के जयपुर ही है, ध्यान रखनी बात। और यहाँ पे ठाकुर शिव सिंह, इन्होंने विद्रोह कर दिया। इन्होंने यहाँ पे विद्रोह कर दिया ठाकुर शिव सिंह ने। और एडन क्या हुआ कि भाई जयपुर से चल के ये रिवाड़ी आ गया इस साइड में, और ये भी हरियाणा तरफ बढ़े, तो इसके ऊपर वार किया गया एडन के ऊपर, तो एडन बाल बाल बचे, एडन बाल बाल बचे और रिवाड़ी महेंद्रगढ़ इस साइड से गुड़गांव से होते हुए फिर वापिस जयपुर चले गए, वापिस जयपुर चले गए। डब्ल्यू एफ एडन ये पॉलिटिकल एजेंट थे इसके। ये सोहना तावड़ू Nuh पिनगांव, ठीक है ना, इस साइड में Palwal फरीदाबाद, इस साइड में सबसे ज्यादा विद्रोह हुआ बच्चों, और सबसे ज्यादा आदमी मारे गए जो शहीद हुए। इसका जिक्र मिर्जा गालिब, अपने समय के मशहूर शायर है मिर्जा गालिब, इन्होंने भी किया है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद ये 12 साल में इन्होंने केवल 11 गजलें लिखी थी, मतलब औसतन एक गजल एक साल में नहीं लिख पाए। जो शायरी जो भी कुछ लिखते थे शायरी, और वो नहीं कर पाए, ठीक है, कि भी इतना इनको देख करके आघात पहुँचा था। और इस बात का जिक्र है हकीम एहसान उल्लाह, एहसान उल्ला ये भी करते हैं। ये हकीम थे किसके? बहादुर शाह जफर के। बहादुर शाह जफर के हकीम थे विद्यार्थी एहसानुल्लाह, ठीक है। ये भी अपनी इस बात का जिक्र उसमें करते हैं। इसको इधर का साफ कर दूं। तो सबसे पहले विद्यार्थियों, क्रांति बैरकपुर से जो फूटी थी उसकी चिंगारी दूर दूर तक देश में गई और हरियाणा भी उससे अछूता नहीं रहा। और मेरठ से पहले हरियाणा में विद्रोह हुआ, जो 10 मई अठारह सौ सत्तावन की बात है। वहां पे शाम को विद्रोह होता है, क्रांति होती है अंग्रेजों के खिलाफ, और यहां पे मॉर्निंग में हो गया, वहां से 9 घंटे पहले ये हुआ, ठीक है। तफजुल हुसैन, तफजुल हुसैन ये संदेशवाहक थे बहादुर शाह जफर के। ये Rohtak आए तो यहाँ के जो कर्मचारी थे, अधिकारी थे, तहसीलदार थे, उन्होंने इनका विरोध किया कि भाई ये तो उनके मैसेंजर हैं, तो इनको वापिस से दबाना या वापिस भगाना चाहा। लेकिन यहाँ की जो जनता थी, जनता ने तफजुल हुसैन का साथ दिया और जो अंग्रेजी जो अधिकारी थे या उनकी सेना थी उनको हरा दिया। ये भी हुआ, उसको हरा दिया। इसके साथ साथ बल्लभगढ़, ठीक है, पटौदी, फर्रुखनगर, राजा नाहर सिंह, राजा नाहर सिंह, ठीक है विद्यार्थियों, ये बल्लभगढ़ में थे। पटौदी में अकबर अली, अकबर अली ये पटौदी में थे। तो इस प्रकार यहां है, तो यहां भी इनका विरोध हुआ और ये आदमी इनके अगेंस्ट हो गए, अंग्रेजों के अगेंस्ट हो गए। खास बात यह है, ठीक है। और जो रिवाड़ी थी ही, रिवाड़ी राव तुलाराम, ठीक है, तो बहादुर शाह जफर ने इनको संदेश भिजवाया और भाई कहा कि अपना भाई तुम मेरे अधीन हो, उसके अनुसार काम करो। ठीक है, और इनको 421 गांव ये दे दिए कि भाई तुम इसके राजा जमींदार बड़े मेरे अधीन एक इख्तियारदार या जमींदार हो। ठीक है, हाँ, तो इसके साथ फिर इन्होंने पूरी हेल्प की। इन्होंने पैंतालीस हजार रुपये बादशाह को भेजे, इसके साथ अनाज भेजा और अनाज के साथ साथ विद्यार्थियों गंधक ये भी भेजा। गंधक से बारूद बनता है। ठीक है, हाँ, तो वो भी राव तुलाराम ने भेजा। फर्रुखनगर के अहमद अली, ये यहाँ के शासक थे। इन सभी ने अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ विद्रोह किया। ठीक है, और कोशिश की कि भाई इनको यहाँ से बाहर किया जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो सका क्योंकि उसके पीछे कई कारण थे, उसके पीछे कई कारण थे, एक कारण नहीं था। अंग्रेज एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ थे, तोप खाने के साथ थे, अच्छी राइफल बंदूक उसके साथ थे, डिसिप्लिन्ड सेना थी उनके पास। उनके जो नेतृत्व था, जो उनके लेफ्टिनेंट जो मेजर थे, कप्तान थे, उनमें जो लीड करने की योग्यता थी वो भारतीयों से अच्छी थी, ये बात भी थी। ठीक है, इस प्रकार ये सारे आदमी हार गए। नाहर सिंह, अकबर अली, अहमद अली, इन सभी को पकड़ लिया गया और इनको पकड़ करके इनको दिल्ली भेजा गया और दिल्ली भेज करके इनको फांसी दे दी गई, इन आदमियों को, इन राजाओं को। और इसमें से राव तुलाराम ये भाग निकले। सावर्स जब आए हाँ, तो जो नारनौल की लड़ाई थी वहां से फिर भाग गए थे, वहां से राजस्थान गए, राजस्थान से मध्य प्रदेश गए, मध्य प्रदेश से अफगानिस्तान, फिर ये रूस से संपर्क भी किया इनने, फिर वापस रूस उसमें अफगानिस्तान में आकर के फिर इनका देहांत हो गया छत्तीस वर्ष की उम्र में, केवल छत्तीस वर्ष की। इस प्रकार जो बल्लभगढ़, पटौदी, फर्रुखनगर, Rohtak, तफजुल हुसैन आए थे, बहादुर शाह जफर के संदेशवाहक थे। और यहाँ पे बच्चों खरखोदा, ठीक है, विरासत अली, इनके नेतृत्व में विद्रोह हुआ, विरासत अली के नेतृत्व में खरखोदा में। तो यहाँ पे कैप्टन हडसन, इन्होंने कमान संभाल रखी थी अंग्रेजी सेना की। तो विरासत अली के साथ जो Rohtak का जो ये एरिया था, इसमें सारे में विद्रोह हो गया। और विरासत अली ने हडसन को जब तक आगे नहीं बढ़ने दिया जब तक ये शहीद नहीं हो गया। Rohtak के क्षेत्र में बहुत विरोध हुआ था। Rohtak में अंग्रेज हार गए थे क्योंकि यहाँ के जो रांगड़ थे, मेव थे, राजपूत थे, जाट थे, उसके अलावा जो दूसरी जातें थी, सबने अंग्रेजों का विरोध किया था और उससे के कारण ये हार गए थे। ठीक है, इसको साफ कर दूं विद्यार्थियों। लेकिन जो सबसे ज्यादा विरोध हुआ, जो गुड़गांवा, Mewat, Palwal, Nuh, फरीदाबाद, ये सबसे प्रमुख केंद्र रहा बच्चों, क्योंकि ये केंद्र का इसका प्रमुख कारण ये था कि दिल्ली के बिल्कुल नजदीक था, ये लगता हुआ एरिया था। अंग्रेजों को इस बात का पता था कि भी अगर दिल्ली शांत नहीं हुई हाँ तो फिर बहुत मुश्किल, क्योंकि अब उस समय में जो दिल्ली के ऊपर शासन था एक तरह से इंग्लिश का शासन था। अब इसके साथ हांसी, हिसार, सिरसा, ठीक है, रानिया, नूर मोहम्मद, ठीक है, रानिया के थे नूर मोहम्मद, और हुक्मचंद और मुनीर बेग, और मुनीर बेग ये हांसी के थे। ठीक है, हिसार में शहजादा मोहम्मद बेग ये थे, इस प्रकार थे। तो यहां पर भी खूब विरोध हुआ अंग्रेजों का। और एक बात ध्यान रखो, चाहे किसी भी एरिया में जाना, लेकिन जो स्थानीय चौधरी थे उस समय के, स्थानीय चौधरी, इनका बहुत बड़ा योगदान था क्रांति को सहयोग देने में, उसको आगे बढ़ाने में, ये ध्यान रखना। तो यहां पे खूब विद्रोह हुआ हांसी में, और हांसी के विद्रोह के साथ जो शहजादा मोहम्मद बेग थे ये हार गए और बाद में फिर मारे भी गए। इनको जो विधवा थी फिर वो भी विद्रोहियों के साथ थी, ये भी रहा। और यहां पे एक तो डीसी हिसार में डिप्टी कमिश्नर, और इसके साथ साथ और दूसरे 11 लोग मारे गए।
अंग्रेज, एक तो डिप्टी कमिश्नर, ठीक विद्यार्थियों, और 11 अन्य लोग, उनको भी देसी जो वहां के जो बासिंदे थे, स्थानीय बासिंदे, उन्होंने उनको मार दिया, ठीक है। तो ये हुआ। अब जो रानिया की जो रियासत थी हांसी, हिसार, ये नूर मोहम्मद, इसने भी खूब युद्ध किया, नूर मोहम्मद ने भी। हांसी में लड़ाई हुई दो बार, एक बार ये जीत गए, दूसरी बार हार गए। लेकिन मोस्टली हार ये है कि भैया भारतीयों के साथ में रही, जैसे बताया था कि इनके पास अच्छे हथियार नहीं थे, इनको अच्छी ट्रेनिंग नहीं मिली हुई थी, इनके अंदर एकता नहीं थी, इनके इनके पास संसाधनों की कमी थी। फिर ये रानिया का जो था नवाब, ये भाग गया, भाग करके लुधियाना चला गया, लुधियाना, और यहां पर इसको फिर फांसी दे दी गई रानिया के नवाब को, जो नूर मोहम्मद था उनको, ठीक है। अब जो हुक्मचंद थे और मुनीर बेग, ये भी मारे गए। हुआ यही है कि क्रांति के समय में या तो मारे गए, या फांसी दे दी गई, या भाग गए, ये ध्यान रखना। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के दौरान बाद में फिर ये हुआ था कि भी मोस्टली को फिर माफी दे दी गई थी, ये हुआ था। पानीपत, पानीपत में उस समय में ताजुद्दीन नाम के एक लेखक थे। ताजुद्दीन कहते कि भी उस समय में इनके जो अफसर थे जनरल एन सेन, प्रमुख अफसर जनरल एन सेन, ये पानीपत की लड़ाई में ये मारे गए, ठीक है। और दूसरी जो सेना थी वो भाग गई। करनाल था जो हुजरोज यहां पर थे, ये भी हार गए बल्ला की लड़ाई में। गांव था बल्ला, तो इस लड़ाई में ये हार गए और यहां से अंग्रेज भाग गए, ये भी हुआ था। और यहां पे जो बू अली कलंदर पानीपत में, कहां पे विद्यार्थियों? पानीपत, जो दरगाह है, बहुत बड़े संत हुए, सूफी संत, यहां का जो बड़ा इमाम था ये भी युद्ध में थे, शामिल थे क्रांति में। फिर अंग्रेजों से साथी ने युद्ध किया और फिर लास्ट में इनको फांसी दे दी गई, लास्ट में इनको फांसी दे दी गई, ठीक है। और इस प्रकार भाई Rohtak है, मेव, Mewat है, फरीदाबाद है, Palwal है, हांसी है, हिसार है, करनाल है, ठीक है। रिवाड़ी है, राव तुलाराम थे इस साइड में, Rohtak है, झज्जर है, भादरूड है, पटौदी थे, अकबर अली, फर्रुखनगर मोहम्मद अली, बल्लभगढ़ के नवाब, इन सभी को मोस्टली को फांसी दे दी गई थी। इनको एक तो पकड़ लिया गया, पकड़ करके फिर इनको दिल्ली भेजा गया और दिल्ली भेज करके फिर इनको फांसी दे दी गई। Rohtak में तो यहाँ तक हुआ था कि जब Rohtak की जनता साथ हुई विद्रोहियों के साथ, तो अंग्रेज हार गए। और अंग्रेज हार गए तो जो हडसन था उसने जो जींद का राजा था, जींद के राजा को एक तरह से उसको एरिया दे दिया, अभी तुम संभालो इसको। जो ही वहां से जन हडसन गया तो उसके बाद फिर लोगों ने विद्रोह किया और उनके जो अफसर थे, अधिकारी थे, उनको हटा दिया वहां से और भगा दिया। ये हुआ और फिर बाद में फिर स्वतंत्र हो गए। तो यहाँ के जो आदमी थे, जो जनता थी, वे खूब लड़े, अंत तक लड़े, जब तक उन्होंने अपने आप को मिटा नहीं दिया इस धरती मां के लिए। कुछ गद्दार भी हुए, ऐसा नहीं कि नहीं, जैसे जींद के राजा थे, नाभा के थे, पटियाला के थे। जैसे अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति Ambala े से शुरू होनी थी, तो श्याम सिंह श्याम सिंह नाम के आदमी ने अंग्रेजों को इतला दे दी कि नहीं, इस, इस प्रकार भारतीय आपके खिलाफ विद्रोह करेंगे, आपको यहां से भगाएंगे। अंग्रेज उससे चौकन्ने हो गए। तो गद्दार हर समय में रहे, कभी सोचो कि नहीं, नहीं रहे। जी भगत सिंह का केस विद्यार्थी, उसमें भारतीयों ने गवाही दी थी, जो आज के समय बहुत बड़े नेता बने, उनके वंशज। ठीक है, तो ये ध्यान रखो कि भाई ये सारे इस प्रकार से कोई भी डिस्ट्रिक्ट था, कोई एरिया था, वहां के नेता थे जो लोकल थे, वो सब हार गए। अंग्रेजों ने बारी बारी से करके इन सभी को हरा दिया। इस प्रकार भारतीय हार गए और Haryana भी एक उसका प्रांत है या उसका अंग है, अब तो वो भी हार गया। और विद्यार्थियों की रोपड़ में मोहर सिंह, मोहर सिंह फोस्टस लिखते हैं कि भी ये पहला आदमी था या पहला सिख कहीं जिसको फांसी दी गई बगावत के नाम पे। इस समय में मंगल पांडे नहीं, पहला सिख व्यक्ति था मोहर सिंह नाम के, जिनको फांसी दे दी गई। और इसके साथ विद्यार्थियों एक बात और खास कि भाई ये आदमी बहुत से मारे गए या भाग गए, ठीक है, तो इसमें हिंदू मुस्लिम जो एकता थी वो बड़ी दिखाई दी थी इस समय में।
चाहे कोई भी हिंदू राजा था तो उन्होंने मुसलमानों के साथ दिया है और मुसलमानों को ऊंचे पद पे लगाया है। और यहाँ तक हुआ कि राजा नाहर सिंह थे जो बल्लभगढ़ के, उन्होंने तो एक मस्जिद का निर्माण भी करवा दिया हिंदू मुस्लिम एकता के लिए, ठीक है, एक ईदगाह बनवाई। तो इस प्रकार हिंदू जो मुस्लिम एकता थी वो इस समय में कमजोर नहीं थी, वो सशक्त हुई थी। लेकिन बाद में जाके अंग्रेजों की जो नीति थी, जो पॉलिटिकल आदमी आए, हाँ, तो उनके द्वारा फिर ये हो गया कि भी नहीं, ये तो राजनीति फिर हमारी नहीं हो पाएगी। इसलिए उन्होंने जो वैमनस्य के बीज है वो जनता के बीच बोने शुरू कर दिए अपने राजपाट के लिए। सर सैयद अहमद खां पहले जो हिंदू मुस्लिम एकता के अग्रणी माने गए थे, जिन्होंने ये कहा था कि वे हिंदू और मुस्लिम दुल्हन की दो आंखें हैं, फिर वही विरोध में खड़े हो गए। और एक बनारस के राजा, अंग्रेजों ने तो उनको पैसे भी दिए थे, पचास हजार रुपए, कि भाई जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है इसको रोको। ये हुआ था। तो नाहर सिंह बल्लभगढ़ के राजा, इन्होंने मस्जिद बनवाई, ये हुआ था, ठीक है। और यहां पे ये मान लो कि हिंदू है तो उन्होंने मुस्लिम का साथ दिया है, और मुस्लिम है तो उन्होंने हिंदू का साथ दिया है। इन्होंने धर्म नहीं देखा, ये ध्यान रखो, इन्होंने धर्म नहीं देखा। जैसे होटल है, होटल में जाट और राजपूत, इन्होंने जो जाट यहां के भगत बने हुए थे अंग्रेजों के कुछ, ठीक है, इनके खिलाफ आवाज उठाई, विद्रोह किया, इनको मारा। ये मुसलमानों के साथ थे, जो हिंदू थे इनके साथ नहीं थे, ठीक है ना। होडल के जो जाट और राजपूत, उन्होंने जाटों का विरोध किया था उस एरिया का, सभी का नहीं, सभी की बात नहीं है। नहीं, Rohtak में बहुत विरोध हुआ था, Rohtak है, झज्जर है, सोनीपत है, इसमें ये तो जाट बहुल एरिया है। जहां पे जैसे सेवली है, उसमें जो मुस्लिम है वहां पे मुसलमान हिंदू के साथ थे, उन्होंने अपने मुस्लिम जो भाई थे उनका विरोध किया था। झज्जर है, फर्रुखनगर है, पटौदी है, जो दूसरी रियासतें थी जो विद्रोह में शामिल थी, उन्होंने हिंदुओं को या मुसलमानों को ऊंचे पद दिए अपने उसमें राज्य में, ये भी हुआ था, ठीक है। पटौदी है, दादरी है, उसके जो राजा थे पटौदी और दादरी, राव तुलाराम इसका साथ दिया था, अपने जो मुसलमान भाई थे उनको छोड़ गई है, नहीं स्वतंत्रता, स्वतंत्रता थे उसके पक्ष में थे। लास्ट जो लड़ाई हुई इन आदमियों की, इन सभी के मिला करके, वो लास्ट लड़ाई हुई 16 नवंबर अठारह सौ सत्तावन ये हुई। उसमें कौन कौन से? हिसार के शहजादा मोहम्मद, ठीक है, हामिद खां, उसके साथ राव तुलाराम, ठीक है, और झज्जर नवाब अब्दुल रहमान, झज्जर के रिवाड़ी के, के रहमान के दामाद थे समद खां, ये थे अब्दुल रहमान नवाब थे यहाँ के, उसके दामाद थे, ठीक है। तो ये थे, इन्होंने लास्ट प्रयास किया और ये लड़ाई नारनौल नसीबपुर यहां पे हुई और इसमें शुरू में अंग्रेज जीत रहे थे, इसमें कोई दो राय नहीं, लास्ट में इनकी जीत हुई। जो जेरार्ड थे सेनापति वो इसमें मारे गए। भारतीय पक्ष से राव किशन सिंह ये भी मारे गए, ये दूसरे मारे गए। और जो रिवाड़ी है राव तुलाराम ये भाग गए, ठीक है, राव तुलाराम यहां से भाग गए। इस प्रकार जो क्रांति थी वो अंतिम जो प्रयास था नारनौल में सोलह नवंबर अठारह सौ सत्तावन, वो क्रांति की लो एक तरह से बुझ गई बच्चों कुछ समय के लिए, ठीक है ना। फिर आने वाला जो पीढ़ियां थी या दूसरे एरिया में फिर उसको जिंदा रखा <clears throat> और जिंदा रख कर फिर क्रांति चली थी। नहीं तो मोस्टली यही हुआ, जैसे झज्जर नवाब थे अब्दुल रहमान, ये जब अंग्रेज गए यहाँ पे तो ये छुछुकवास भाग गए, छुछुकवास यहाँ भाग गए, यहां से इनको पकड़ दिया, पकड़ के फिर दिल्ली ले आए, चांदनी चौक में फांसी तोड़ दी। यही हुआ मोस्टली के साथ। कुछ ही जो अंग्रेजों के पीठू बने, उनके भक्त बने, उनके रकबे मिले, उनको जमीन जायदाद, उनको इनाम मिला, ये हुआ था, ठीक है। कि भाई सोलह नवंबर अठारह सौ सत्तावन एक अंतिम प्रयास था नारनौल में, उसमें ये जो सेनापति थे, नवाब थे, राजा थे, ये मिले थे।
लेकिन रिजल्ट पॉजिटिव नहीं रहा, भारतीय पक्ष में नहीं रहा। अल्टीमेटली वही होता भी उनके पास सत्ता नहीं थी, उतनी पावरफुल हथियार नहीं थे, उतना अच्छा जो नेतृत्व नहीं था, उतने संसाधन भी नहीं थे, वो एकता भी नहीं थी, सेना को ट्रेनिंग भी नहीं दी गई थी, ठीक है, वो एक समान ट्रेनिंग नहीं हुई थी, ठीक है। तो ये हुए। तो इनके पीछे जो फिर बाद में रहा, तो अंग्रेजों ने ये किया कि भी जो झज्जर, रेवाड़ी, फर्रुखनगर, बल्लभगढ़, इनके नवाबों को फांसी दे दी, ठीक है, इनके नवाब को फांसी दे दी। जिनका अंग्रेजों ने साथ दिया या न्यूट्रल रहे, जैसे बहादुरगढ़ का नवाब, उनकी नवाबी छीन ली गई, उसकी उनकी नवाबी, बहादुरगढ़ के नवाब की नवाबी छीन ली गई। उसके अलावा जिनने भाग नहीं लिया था क्रांति में, उनको एज it is छोड़ दिया, जैसे दुजाना था, ठीक है, लोहारू था, उनको एज it is छोड़ दिया गया, ये हुआ। लेकिन जिन्होंने अंग्रेजों की हेल्प की थी, जैसे जींद है, पटियाला है, इनको हरियाणा का क्षेत्र दे भी दिया गया इनाम के रूप में कि इन्होंने हमारी हेल्प की है, इनको ये क्षेत्र दे दिया गया विद्यार्थियों, इनको इनाम के तौर पे। इस प्रकार जो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी, जैसे बताया कि 16 नवंबर अठारह सौ सत्तावन को लास्ट प्रयास था, दिल्ली तो उससे पहले ही हार चुकी थी, दोबारा से कर लिया था 20 सितंबर अठारह सौ सत्तावन, ये तो पहले हो चुकी थी दोबारा से। इस प्रकार हरियाणा हार गया और अंग्रेजों का शासन था वो स्थापित दोबारा से हो गया, ठीक है। तो सभी का धन्यवाद विद्यार्थियों सुनने के लिए। लेकिन ये ध्यान रखो कि एकता बहुत जरूरी है, जो इसमें ब-, ब-, में बत-, दिखा गया। अगर देश को आगे बढ़ाना हमारे को, तो हिंदू है, मुस्लिम है, जैन है, सिख है, बौद्ध है, क्रिश्चियन है, पारसी है, इन सब का मतलब भारत या इंडिया, सबका मतलब ये है।
इसके साथ साथ फिर एकता होनी चाहिए, ये बहुत जरूरी है। देश में समरसता होनी चाहिए, ये बहुत जरूरी है। अच्छा और बुरे की पहचान भी होनी चाहिए, देश हित की, वो बहुत जरूरी है। कभी ऐसा ना हो कि हम एक जाति या धर्म को लेके ये कह दे भाई ये ठीक है, तो उससे देश से ताकतवर नहीं होता है, देश अंदर से खोखला हो जाता है। इसलिए अठारह सौ सत्तावन जो क्रांति भारत के संदर्भ में पढ़े, हरियाणा के संदर्भ में या किसी भी राज्य के संदर्भ में हम पढ़ते हैं, तो रिजल्ट वही आता कि हमारे पास से एकता नहीं थी, हमारे पास से ये सोच भी नहीं थी उस समय में, जबकि हिंदू और मुस्लिम एक हुए थे, ये थी। लेकिन हमारे पास अच्छे सैनिक नहीं थे, हमारे पास अच्छी ट्रेनिंग नहीं थी, हमारे पास अच्छे लीडर्स नहीं थे और इनमें एकता नहीं थी। इसलिए देश की बढ़ोतरी के लिए, देश की उन्नति के लिए जाति और धर्म को छोड़ करके देश हित की बात सोचनी चाहिए, ताकि देश अच्छा बने, एक राष्ट्र सशक्त बने। ठीक है, तो ताकि आने वाला जो समय है वो भारत का हो। ठीक, तो सभी का धन्यवाद विद्यार्थी।